दोस्तों आपको ये टनल्स कैसी लग रही हैं एकदम हर्याली के बीच में छुट छुटी गुफाईं ये कोई गुफा नहीं है दरसल ये वो सिस्टम है जिससे आप जितनी भी बेल वाली सबजियां हैं उनके अंदर पोड़क्शन को दोगुना कर सकते हैं क्वालिटी को और ज्यादा अच्छा कर सकते हैं कम पानी के अंदर ज्यादा उत्पादन ले सकते हैं कम लेबर के साथ ज्यादा हर्वेस्टिंग कर सकते हैं कम बीजों के साथ ज्यादा उत्पादन ले सकते हैं तो कुल मिलाकर बात ये है कि ये पूरा का पूरा बैंबो लोफ्ट सिस्टम है मतलब लुफ को हम कहते हैं मचान यानि कि मचान विदी है जिसके उपर आप किसी भी बेल को चढ़ाते हैं वो बेल उपर फैलती है और नीचे पूरा कपरा वेंटिलेशन रहता है हवा के आने जाने का और हर्वेस्टिंग के दोरान इनसान के भी आने जाने का ये जो सिस्टम है अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो जो खेत में आप उत्पादन ले रहे हैं वो दोगुना हो सकता है चाहे वो करेले की खेती हो चाहे वो लोकी की खेती हो चाहे वो तरही की खेती हो किसी भी बेल वाली फसल जिसके अंदर उपर का जो फल लगेगा उ चाहे खीरा हो, चाहे सेमफली हो, चाहे परमल हो, आप इन चीजों को इस मचानवीदी के जरीए उगा सकते हैं। मचानवीदी का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है और किन चीजों का आपको ध्यान रखना होता है ये समझ लीजिए। एक तो कोई भी परकार की फसल लगाईए, छे फिट लाइन से लाइन की दूरी, छे फिट इससे कम ना करें। छे फिट से ज़्यादा रखेंगे तो और अच्छा है, लेकिन छे फिट से लाइन की दूरी कम ना करें। दूसरी चीज़, आप जब उसमें बैड बनाते हैं, तो अगर आपके यहाँ ज़्यादा बरसात होती है, तो भी आपको उंचा बैड बनाना है, अगर बरसात कम होती है, तो नीचा बैड चल जाएगा। अगर आपके यहाँ पे मिट्टी कम उप जाओ है, तो बैड थोड़ा चोड़ा बनाईए, ताकि ओधा ज़्यादा एरिये में से अपने न्यूट्रिनेट्स एकठा कर सके, और अगर यहाँ पे आपके मिट्टी उप जाओ है, तो छोटा बैड भी चल जाएगा। अब रही बात की इसके अंदर हम बांस लगाएं तो कैसे लगाएं। आप लोगों ने सिंपल बांस खड़े कर दिये, उनके पास में 20 रोप दिया बेल का, और वो बेल जो है वो एक वक्त के बाद, जब 20 दिन के बाद वो थोड़ी बड़ी हो जाती है, उसके बाद उसको बेल का एंड जो है, दोनों साइड में कैंची लगके बांस लगेगा और बीच में अलग-लग हिस्से पे बांस रुपता जाएगा और उनके बीच में प्लास्टिक के धागे बनते जाएंगे, धागे बांदोगे तो बेल उपर चड़ती जाएगी, इसली के साथ जब आप को उपर भी 6 फिट की उचाई के उपर जो है लगा देने है धागे और बांस, उससे क्या होगा, पूरी गुफा टाइप बन जाएगा, और अंदर आपके पास स्पेस भी होगा, कि आप उसके उपर स्प्रे कर सकें, आप उसके अंदर घूम सकें, आप अच्छे से हार्वे में जाएगी, तो रई भी लंबे में जाएगी, अगर आप इनी चीजों को नीचे, टेडिशनल वे में, आप नीचे खेती करते हैं, खुली बेलों में, तो किसी भी चीज का एक हिस्सा जो है वो खराब होने लग जाता है, उसके उसकी जो शेप है वो सही नहीं रहती, तो आप उसमें परियास यही करें, कि आप मचान वीधी का उपयोग करेंगे, खर दोस्तों, आप लोगों को मैं रोजाना अलग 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 परकार की खेती के बारे में बताता हूं, बहुत से साथी थे, जिनको साबूदाने के बारे में नहीं पता था, कई लोग थे हिंग के बारे में नहीं पता था, जयवित्री फल के बारे में नहीं पता था, मैंने बहुत परकार की अलग लग खेती के विशे में आपको बेसिक जानकारी देने वाली, मैं नहीं कहूंगा कि डीप नोलेज वाली, बेसिक जानकारी देने वाली वीडियो बनाई हैं, अगर आपको लगता है कि ये फुलाम वीडियो हमारी चैनल पर आपको उपलब्द नहीं है तो उस कंटेंट के बारे में हमें कमेंट बोक्स में जुरूर बताएं खेर दोस्तों आपको यहाँ पर कई वीडियो दिखाई दे रही होंगी देखते रहिए ABC इंडिया